अब NTA नहीं NBE ही आउजित कराएगा NET-UG, NTA पर अधिक बोज के कारण बदलाओ की तैयारी, Medical में Admissions के लिए NET-UG अब National Testing Agency NTA आउजित नहीं करेगा, अगले सतर से NET-UG का आउजिन National Board of Examination in Medical Sciences NBEMS दवारा किये जाने की तैयारी की जा रही है, इसके लिए लोगों से सुझाव भी मांगा गया है, NBE ने कहा है कि NET-PG की तरह NET-UG का भी आउजिन किया जाएगा, अब तक नेट-UG का आउजिन NTA कर रही है, जबकि नेट-PG का आउजिन NBE करता है, इस पर अंतिम फैसला के इंदर सरकार के शिक्ष्या और स्वास्ते विभाग को करना है, लोगों ने इस पर अपना सुझाव भी पोजिटिव दे दिया है, स्ट्रेंट्स भी चाहते हैं कि NBE ही परिक्ष्या का आज़िन करे, NTA के निदे सके साधना पारासर ने कहा कि हम लोग केवल परिक्ष्या लेते हैं, सिलेवस और परिक्ष्या का पैटन नेशनल मेडिकल एडमिसन कमिसन के द्वारत जारी किया जाता है, NTA के पास बोज बढ़ गया है, देश भर में परिक्ष्या आज़ित कराने की सबसे बड़ी संस्था NTA बन गई है, देश भर की सबसे बड़ी परिक्ष्या का आज़िन NTA ही करा रही है, NTA के पास बोज ज़्यादा हो गया है, बोज को कम करने के लिए ये फैसर ले गया है कि एंटे के दिखारियों ने परिक्षा पैडर्न में कोई बदलाव नहीं किया है